नमस्कार, मैं हूं प्रखर प्रकाश मिश्रा। आप देख रहे हैं cross fire. Cross fire में आज हमारे संग एक खास मेहमान मौजूद हैं, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री Harish Rawat हमारे साथ हैं और उनकी जिम्मेदारी है कि उत्तराखंड की पांचों सीट को जीतना है इस लोकसभा चुनाव में और इन्हें कांग्रेस को देना है, यानी सोनिया गांधी को देना है। हमारे संग मौजूद हैं, उनसे जानते हैं वो कितने तैयार हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके लिए देवभूमि को जीतना है और फिर कांग्रेस की सत्ता को बनाए रखने के लिए आपकी जिम्मेदारी दी गई है, आप इसको कैसे देखें?
देवभूमि की जनता का मैंने दिल जीत लिया, उनको ये विश्वास दिला लिया कि उनका मुख्यमंत्री उनके सेवक के रूप में उनके लिए ठीक नीतियाँ बना रहा है, बना रहा है और उनको लागू करने के लिए प्राण प्रण से कोशिश कर रहा है, तो सारी राहें अपने आप आसान हो जाएंगी,
रोड़े नहीं आते, आप मानते हैं बाधा नहीं आती। लेकिन ये कहा जा रहा है कि पांच सीटें बहुत महत्वपूर्ण हैं और कांग्रेस कहीं बैकफुट पे थी, इसी वजह से आपको मुख्यमंत्री बनाया गया। आपके जाने के बाद कितनी समस्याओं का समाधान हो गया है और अब भविष्य कांग्रेस का क्या है?
देखिए, पहली बात तो मैं स्पष्ट कर दूं, कांग्रेस तब भी बैक फुट पर नहीं थी, फ्रंट फुट पर थी, बहुत अच्छा। लेकिन पार्टियों के अपने तरीके के निज़ाम होते हैं, अपने तरीके के फैसले होते हैं। पार्टी ने एक फैसला लिया कि विजय जी के बजाय मैं वहाँ पर काम को संभालूँ और मैं जो प्लेटफॉर्म उन्होंने बनाया है उसी से आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ।
उत्तराखंड के अंदर चार धाम की यात्रा की तैयारियां चल रही हैं, एक हफ्ते का समय बचा है। कैसे ये महत्वपूर्ण भी है और कितनी तैयारी है, क्योंकि इलेक्शन के दौरान ये हो रहा है?
ये मेरा ही इम्तिहान नहीं है, बल्कि मेरे राज्य का भी इम्तिहान है, सारे उत्तराखंड वासियों का सामूहिक इम्तिहान है, जिसमें कोई एक पार्टी, एक सरकार या एक व्यक्ति नहीं है, बल्कि हम सब उत्तराखंडी के लिए ये एक चुनौती है। दुनिया हमारी मदद कर रही है, देश हमारी, केंद्र सरकार हमारी भरपूर मदद कर रही है। अब हमको उसका फ़ायदा उठा करके एक सुगम और सुरक्षित यात्रा का प्रबंधन करना है। जो फर्स्ट फेज है यात्रा का, उसको देखना है और उसके लिए हमने सारे इंतजामात कर दिए हैं।
केदारनाथ के समय जो त्रासदी हुई, अब वक्त है, मौसम कई बार दिक्कत देता रहा, फिर ये होता रहा सर्दी है, फिर बरसात है, अब आपके पास टाइम है काम करने का। आप क्या वादा कर रहे हैं लोगों से कि उनके मकान, उनके स्कूल और उनके अस्पताल के साथ साथ बाजार वक्त के संग उन्हें अब की आप दे देंगे, क्योंकि यही उनकी सबसे बड़ी दुखती रग है कि उनका रोजगार छिना, घर छिना।
हम पानी की योजनाओं, स्कूलों की साधारण मरम्मत, हॉस्पिटल की साधारण मरम्मत, इनके कामों को भी एक इसी अप्रैल के महीने में सब पूरी तरीके से दुरुस्त कर देने का काम करेंगे। ज्यों ज्यों हमारे प्रपोजल अप्रूव होते जा रहे हैं तो बाढ़ नियंत्रण के काम को भी हम साथ साथ प्रारंभ कर रहे हैं। नदियों को की ड्रेजिंग करवा करके हम उसमें भी पानी के बहाव को जो एक तरफा हो गया था, उसको, उसको स्वाभाविक कोर्स में लाने के काम को भी अंजाम दे रहे हैं। कर दिया।
वो आप पूरा कर रहे हैं।
अब मैं, मेरे सामने मेरे सामने अब काम है रिहेबिलिटेशन का, रिकंस्ट्रक्शन का।
ए, एक मैं चीज जानना चाहता हूं,
रिकंस्ट्रक्शन का जो फ़ेज़ वन है, मैंने अभी आपको बताया। फ़ेज़ टू में हम केदार धाम और अपने जो यात्रा के दूसरे पड़ाव हैं, कुछ हमारे गढ़वाल मंडल विकास निगम, कुमाऊं मंडल विकास निगम के गेस्ट हाउसेज आदि हैं जो ख़त्म हो गए थे, उनको रीकास्ट करने का, उनको बनाने का काम करेंगे। और उनमें हम केदार धाम में हो सकता है एक नई सेफर स्थान पर, जहां अभी जियोलॉजिकल सर्वे वाले बताएंगे, वहाँ एक टाउनशिप भी नई बनाने का काम करेंगे, या उसी को हम रेस्टोर कर सकेंगे जहाँ थी, तो उस पर भी हम दोनों पर अमल करेंगे। हमारा फोकस है कि हम ये सारे काम इन्वायरमेंटल सस्टेनेंस की थ्योरी के आधार पर, मतलब इन्वायरमेंट के साथ साथ, हाँ, और उसके साथ चल करके चले, तो ये ये होगा फेज टू में।
पर्यावरण अनुकूल हो और नुकसान ना हो घाटी।
अब रहा रिहेबिलिटेशन में। रिहेबिलिटेशन में हमने पहला काम किया कि लोगों को मुआवजा मिल जाए। मुआवजा लगभग हो सकता है कहीं कुछ हो, मैं नहीं कहता, क्योंकि इतनी बड़ी मशीनरी में इतने बड़े काम में कुछ रह जाता है। हमने मुआवजे की राशि दे दी है। जो जिन परिवारों ने अपना कमाने वाला खोया था उनको रिहेबिलिटेट करने की प्रोसेस हमने प्रारंभ कर दी है। जिन्होंने अपना बिजनेस खोया है उसके लिए हमने दो तरीके के पैकेज बनाए। एक तो सेल्फ असेसमेंट आधारित, सेल्फ असेसमेंट आधारित हमने मुआवजा दिया है, जो सामान इत्यादि उनका बह गया था उसके लिए आ, हमने आ, मांगा है, चुनाव आयोग से इजाज़त मांगी है, इजाज़त मिलते ही वो पैसा उनको दे दिया जाएगा। दूसरा काम उसके साथ हम ये कर रहे हैं कि जो दुकानें टूट गई थी, होटल टूट गए थे, ढाबे टूट गए थे, दूसरी चीज़ें टूट गई थी, उन सबको हम वीर चंद सिंह गढ़वाली योजना के तहत ऋण उपलब्ध करवा रहे हैं। उस ऋण में यदि आप 50 लाख ऋण ले रहे हैं, 25 लाख अनुदान का कंपोनेंट हो जाएगा, मतलब आधा ही आपको ऋण के रूप में रहेगा। उस आधे ऋण में भी दो साल तक कोई ब्याज नहीं होगा और अगले दो साल तक चार परसेंट ब्याज होगा। और इस पर बल्कि यदि हम देखेंगे कि फिर भी नहीं काम चल पा रहा है तो उसको हम आगे बढ़ाने का काम भी कर, कर, कर सकते हैं, उस पर भी विचार कर सकते हैं।
प्री कई जगह जो घर बनाने का काम था उसमें भी हमने एक बड़े हिस्से में, मैं समझता हूँ 1900 या कितने घर अभी तक हम बना चुके हैं, लेकिन दो सौ, दो सौ बावन घर कुछ बनाने हैं, कुछ लोगों को वहाँ से रिलोकेट करके सेफर मैदानी क्षेत्रों में लाने का काम करना, उस पर भी हम काम कर रहे हैं।
ये सब आपकी वो योजनाएँ हैं जो चल रही हैं,
मगर ये काम ऐसे हैं, थोड़ा सा इन पर टाइम चाहिए।
ये सभी योजनाएँ आपकी पहले से चल रही हैं।
हाँ, बातचीत में, थिंकिंग प्रोसेस में कुछ चीज़ें जो है प्लान के रूप में सब पर हो रहा था, मैंने उसको एक्सपीडाइट करने का।
उत्तराखंड अब की दिवाली बेहतर मनाएगा, आपका उत्तराखंड देवभूमि में इस बार सारी खुशियाँ लौट आएंगी, इसका आश्वासन आप दे रहे हैं।
हम समझते हैं कि न केवल हम अच्छी दिवाली मनाएंगे बल्कि देश भी अच्छी दिवाली मनाएगा और एक अच्छा संदेश केदारनाथ बद्रीनाथ धाम से, गंगोत्री यमुनोत्री से जाएगा और हम लोगों को ये यकीन दिलाएंगे कि उत्तराखंड में कैपेसिटी है इस तरीके की चुनौतियों को झेलने की।
आश्रम और खासकर वहाँ के पुजारी एसोसिएशन, वहाँ के पंडे, उनकी नाराजगी आपने किस हद तक दूर कर दी?
देखिए, हमने जो सेल्फ असेसमेंट बनाया है, पैकेज बनाया है, वो सब उन्हीं से पूछ करके, उन्हीं की राय से बनाया है। और हमने पंडा जो वृत्ति में कुछ खो रहा है उसको भी हमने कंपनसेट किया है। हमने ऐसा नहीं उनको नहीं छोड़ा है, हमने कोई बिजनेस के रूप में कंपनसेट खोया है कुछ, उसको भी हमने किया है। हमने जो गाड़ियां थी, जो ग्रीन कार होल्डर थे, उन पर को भी चंद सिंह, वीर चंद सिंह गढ़वाली में हम मदद दे रहे हैं। दो साल के लिए हमने उनको सब जो टैक्स पड़ता है गाड़ियों आदि पे पैसेंजर, उससे सब छूट दे दी है। और जो ड्राइवर कंडक्टर थे, पचास हज़ार रुपया ड्राइवर को, चालीस हज़ार रुपया कंडक्टर को भी हम मुआवजे के तौर पर पे करने का हमने निर्णय लिया है और कम्युनिकेट कर दिया है। इनमें से कुछ चीज़ें ज़रा सा इलेक्शन कमीशन की बाध्यताओं के कारण रुकी पड़ी हैं, मगर जैसे ही ये हटेगा तो ये सारी चीज़ें रोल आउट हो जाएंगी।
और आपको लगता है अगर इतना काम आप कर आए हैं और आप कोशिश कर रहे हैं, आपसे पहले विजय बहुगुणा कोशिश कर रहे थे, तो ऐसी स्थिति में आप पांच में से कितनी सीटें कांग्रेस को जीत के देंगे?
पाँच में से पाँच जीतेंगे हम, यदि मैं यकीन दिला पाया लोगों को कि मैं ठीक दिशा की तरफ राज्य को लेकर के जाने की कोशिश कर रहा हूँ और ईमानदारी से प्रयास कर रहा हूँ, तो इस समय उत्तराखंड के लोग मुझको मझधार में नहीं छोड़ेंगे।
तो आप कितने लोगों से Harish Rawat सीधे मिल लेंगे? कितने लोग ऐसे हैं जिनके घर अभी जाना है, क्योंकि उन गांवों में भी जाना है जहां कोई नहीं पहुंचा?
अभी फौरी तौर पर तो जो मुझे कम समय मिला, उस कम समय में मैंने कोशिश की कि मैं जितना मैक्सिमम लोगों तक पहुंच सकता हूं पहुंचूं।
कितनी तैयारी?
मैं आपदा पीड़ित क्षेत्रों में भी गया, लोगों के बीच में गया, मैंने स्थानीय प्रशासन को भी टटोलने का काम किया कि वेयर they stand. आपदा का ये इम्प्लीमेंट करने वाले, ये इम्प्लीमेंट करने वाले लोग वही थे, मैं उन तक भी पहुंचा और उसके उस असेसमेंट के आधार पर मैंने बहुत सारे निर्णय लिए।
यही तो नाराजगी थी विजय बहुगुणा से, यही नाराजगी लोगों में थी।
हमारी कैबिनेट मेरी अध्यक्षता में कम से कम डेढ़ सौ से ज़्यादा निर्णय ले चुकी हैं और हमने दस सौ सड़सठ नए शासनादेश निर्माण कार्यों के जारी किए और यदि उसमें दैवी आपदा के कार्यों के जोड़ दें तो सोलह सौ के करीब सब आते हैं। हमने डिसेंट्रलाइज कर दिया सारी प्रोसेस को। हमने डीएम्स को भी और कमिश्नर के लेवल पर भी दस करोड़ तक के काम डीएम कमिश्नर कर सकते हैं, पाँच करोड़ तक के डीएम कर सकते हैं। ये अरे अलग तरीके के हमने नहीं, और विभागों को हमने
ये व्यवस्था आपने कर दी है। मतलब आपका कहने का मतलब है आपने तेजी के संग काम को आगे बढ़ाया है,
हमने विभागों को मैंडेट दे दिया कि हम पैसा ले जाओ, प्लान हमसे अपना मंतव्य बताओ और मंतव्य हमको समझाओ और पैसा लेकर के जाओ, तुम एग्जीक्यूट करो। और इस समय हमारे बहुत सारे विभाग जो है मिशन मोड में काम कर रहे हैं, रात दिन काम कर रहे हैं। आज आप केदारनाथ घाटी में जाइए, इस बारिश के मौसम में भी आपको हज़ार के करीब लोग काम करते हुए दिखाई देंगे। और अब हम इवन कैलाश मानसरोवर यात्रा को भी फिर से रेस्टोर कर रहे हैं। वहाँ कंचुट्टी का पुल बिल्कुल बह गया था, बड़ा लंबा स्वान का पुल है। मैंने उसके विषय में भी ये कह दिया, मैंने कहा जब तक वो पुल बनता है तब तक एक वैली ब्रिज लेआउट कर दो ताकि कैलाश मानसरोवर यात्रा भी टाइम पर आ, वो हो सके, उसको भी कर रहे हैं।
यानी आप कहना चाहते हैं कि Harish Rawat पूरी तरह तैयार है।
और ट्रैकिंग ट्रैकिंग रूट्स को भी हम ठीक कर रहे हैं, क्योंकि आपने जो शुरू में कहा कि इकोनॉमी, मेरी राज्य की इकोनॉमी यदि इस साल में बड़े पैमाने पर इन सब चीज़ों को प्रारंभ नहीं करवाता हूँ तो अगले चार पाँच साल हमारे बहुत कठिन हो जाएंगे। हमने जो लेवल हासिल किया है वो लेवल हमारा नीचे आ जाएगा। तो इसलिए इकोनॉमी के लिए भी अपनी अपनी मर्यादा की रक्षा करने के लिए, अपने उत्तराखंड के सम्मान की रक्षा करने के लिए और अपने उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए, अपनी रोजी रोटी को बचाने के लिए भी बहुत आवश्यक है कि कुछ भी हो, प्राण दे करके भी हमको इस काम को सफल करना है।
Harish Rawat सीधे तौर पे कह रहे हैं कि उन्होंने काम में बहुत तेजी के संग उत्तराखंड को आगे बढ़ाया है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी प्रचार में आगे जा रही है। नरेंद्र मोदी का क्या जवाब देंगे, जानेंगे इस ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं cross fire और मेरे संग मौजूद हैं Harish Rawat. आप लोग के टिकट बंटवारे में इतनी देरी क्यों हो गई है?
मैंने कहा ना कि ज़ीरो परसेंट एरर की गुंजाइश रखनी है। हर हालत में मुझको जो शेड्यूल दे रखा है यात्रा का, जिस दिन प्रारंभ करना है उससे दो दिन पहले उस रूट को ठीक कर देना है। यदि मैं वो नहीं कर पाया तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो इसलिए मेरे लिए पहली प्रायोरिटी, मैं डंके की चोट पर कह रहा हूँ, मैं अपने नेता गणों से भी कह करके गया हूँ कि मेरी प्रायोरिटी चुनाव नहीं है, मेरी प्रायोरिटी यात्रा प्रारंभ करवाना है, यात्रा को सुचारू और सुगम करवाना है। और यदि मैं ये कर पाया तो मैं समझता हूँ जनता मेरी राह और मेरी पार्टी की राह खुद आसान कर देगी। यदि मैं ठीक कर यदि यदि मैं ठीक कर पाया, मैंने मैं मैं
इस पूरे चुनाव का ताना बाना आपके चारों तरफ है। लोकसभा का चुनाव है, लेकिन लोकसभा का चुनाव मुख्यमंत्री के चेहरे पर लड़ा जा रहा है।
ये जितना मेरा विरोध किया जा रहा है, जितना मुझ पर प्रहार किया जा रहा है, चुनाव धीरे धीरे जो है इस बात पर सिमट रहा है कि Harish Rawat का इरादा क्या है। यदि लोगों को मेरा इरादा पसंद आएगा तो हमारे उम्मीदवारों को जिताएंगे, भरपूर तरीके से जिताएंगे।
आपको क्या लग रहा है कितना नुकसान हो गया सतपाल महाराज के जाने से? सतपाल महाराज आपके यहाँ 25 साल से थे, वो आपको छोड़ के गए हैं, तो पार्टी अपने आप को कहाँ पा रही है?
देखिए, नुकसान का आकलन तो कुछ समय बाद भाजपा करेगी कि उनको कितना नुकसान हो गया, तत्काल कितना नुकसान हुआ है, लॉन्ग रन में कितना नुकसान हुआ है। हाँ, आप मुझसे कह सकते हैं कैसा लगा, तकलीफ हुई लगता।
वो तो कह रहे हैं मेरे संग अन्याय हुआ, मेरे संग न्याय नहीं हुआ।
अब वो अब हो सकता है उनकी उम्मीदें बड़ी हों, क्योंकि वो तो सीधे भगवान से साक्षात्कार करने वाले लोग हैं, तो उनके लिए तो पूरा ब्रह्मांड ही कम है। वो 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 तो वो तो वो तो वो वो तो वो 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 तो वो तो दूसरों को सदगति और सद बुद्धि और सद आ, क्या कहते हैं, सब जीवन प्रदान करने की क्षमता रखने वाले लोग हैं, तो उनकी अपेक्षाएं बहुत हो सकती हैं।
वो तो कहते हैं Harish Rawat ही अकेले कांग्रेस को यहां तक नहीं लेके आए उत्तराखंड में, मैंने बहुत काम किया।
मगर मुझ गरीब का जो सीमित दृष्टिकोण है उसमें मैं देखता हूँ कि मेरी पार्टी ने उनको कम नहीं दिया। उन्होंने जब चाहा, जब अच्छा लगा उम्मीदवार बन गए, जब चाहा दूसरे को उम्मीदवार बना दिया, जब चाहा कांग्रेस में रहे, जब चाहा दूसरे में चले गए। ये इतना मान कांग्रेस ने किसी को नहीं दिया।
तो मोदी का जवाब क्या है आपके पास? मोदी क्योंकि सीधे कह रहे हैं और आपका वो हिस्सा वो छू रहे हैं जो सबसे संवेदनशील है, गंगा को मुद्दा बना लिया है नरेंद्र मोदी ने और गंगा पॉल्यूटेड है। आप खुद मंत्री रहे केंद्र में और ये बातें उठाई गई, लेकिन आज तक गंगा रो रही है।
देखिए, मैं अकेले मंत्री नहीं रहा, लोग तो प्रधानमंत्री भी रहे।
और सरकार भी रही उनकी, तो उन्होंने क्या गंगा के लिए किया भैया? जो किया कांग्रेस ने किया। गंगा एक्शन प्लान बनाया तो राजीव गांधी जी ने बनाया।
वो कहते हैं उसी में तो भ्रष्टाचार हुआ।
पहली बार पहली बार नदियों की भ्रष्टाचार, जुए के डर से घाघरा थोड़ी छोड़ देती है, पहनना छोड़ दिया जाता है, या या जुए पड़ जाए सर में तो मुंडन थोड़ी करवा दिया जाता है। यदि भ्रष्टाचार है उसका निदान निकालेंगे, मगर योजना गंगा की सफाई का कल्पना किसने दी? नौजवान राजीव गांधी जी ने दी। गंगा के लिए हमारा दिल भी उतना ही धड़कता है जितना इनका धड़कता है। उसको नदी, राष्ट्रीय नदी किसने घोषित किया? कांग्रेस की सरकार ने किया। तो गंगा के लिए जो कांग्रेस सोच सकती है, संतों का जितना आदर कांग्रेस करती है, भाजपा नहीं करती है। भाजपा तो उनको अपने कर्मचारी के तौर पर ट्रीट करती है और कांग्रेस उनको अपना सरताज बना करके रखती है।
आप ये बात कह रहे हैं तो कितना आशीर्वाद आपको शंकराचार्य जी की तरफ से मिल रहा है? गंगा की बात आ रही है क्योंकि उमा भारती ने इसको मुद्दा बना लिया, घर घर गई, नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में मुद्दा बनाया, कानपुर में जोशी जी ने इसको मुद्दा बना दिया है। तो और सतपाल महाराज कह रहे हैं कि हम हर की पैड़ी पे मोदी के संग संकल्प करेंगे कि गंगा शुद्ध करनी है।
कहाँ थे? मैं तो मैं वही कह रहा हूँ, अटल जी के छह साल के शासनकाल में इन्होंने क्या किया गंगा में? कितना पॉल्यूशन हटा दिया भैया? क्या गंगा तब पॉल्यूटेड नहीं थी? उत्तर प्रदेश में तो लंबे समय तक सरकार में रहे, कानपुर में गंगा की सबसे ज़्यादा दुर्दशा कब हुई? गोमती की कब दुर्दशा हुई? ये तो सब गंगा की बहनें हैं। हाँ, बताइए ना भाजपा के लोग, क्या इन्होंने किया है? संकल्प लेने से क्या होता है? आप संकल्प लेने का नाटक करके थोड़ी देर के लिए
लेकिन ये आपकी तो प्राथमिकता रहेगी।
लाइमलाइट ले सकते हैं, लेकिन लेकिन इनके पास कार्य योजना नहीं है और Harish Rawat के पास कार्य योजना है। मैं कह रहा हूँ, मैं उत्तराखंड में इसलिए गया हूँ कि मैं गंगा की सफाई को कानूनी तरीके से नियामक स्वरूप दे सकूं, उसके लिए लेजिस्लेशन लाऊंगा।
महिलाएं और बुजुर्ग, ये बहुत बड़ी बात है, इनके लिए क्या-क्या काम आप दे रहे हैं? क्योंकि इन आधी आबादी को सोनिया गांधी भी कहती हैं, राहुल गांधी भी कहते हैं और सीनियर सिटीजन की भी आप बात करते हैं।
मैंने जाते ही पहला अभियान चलाया पेंशन बढ़ाने का, न केवल मात्रा में, संख्या में भी। अकेले देहरादून के अंदर आठ हज़ार या साढ़े आठ हज़ार नए पेंशनर हमने जोड़े हैं पिछले एक महीने के अंदर, और राज्य भर में ये संख्या करीब आ, आ, करीब पचास हज़ार के करीब है नए जो पेंशनर जोड़ने का काम किया है। मैंने तीन नई पेंशनें इंट्रोड्यूस कर दी जो पहले से यूनिवर्सल वो है, वो उसके अलावा एक तो वृद्ध किसानों के लिए जो साठ साल से ऊपर के किसान हैं, दूसरा मैंने पेंशन जो हमारे कर्मकांडी ब्राह्मण हैं, जो हमारे पुरोहित हैं और दूसरे लोग हैं जो ये काम करते हैं, जो हमारे आ, आ, हमारे मदरसों के मदारिस और वो हैं, मैंने उनके लिए पेंशन की योजना प्रारंभ कर दी। और तीसरी मैंने जो कलाकार हैं, जो हमारी लोक साहित्य को, लोक कला को जीवित रखने का काम करते हैं, मैंने कहा भाई वृद्धावस्था के में जैसे ही वो पदार्पण करेंगे साठ साल में, उनको भी हम पेंशन से नवाजेंगे। रुपया कम है, कम से शुरू कर रहे हैं, इरादा बड़ा है, हम आगे बढ़ाते जाएंगे।
पर्यटन को आप कैसे इतना मजबूत कर देंगे कि जैसे आज हिमाचल खड़ा है वो भी देवभूमि कहलाता है और उत्तराखंड भी, उतना ही आप आत्मनिर्भर हो जाएं और वहां का युवा पलायन ना करे?
देखिए, हम कुछ यूनिक इनिशिएटिव प्रारंभ कर रहे हैं उत्तराखंड के अंदर। यूनिक इस मामले में कि उत्तराखंड को उससे, मगर देश में वो सब ऐसा नहीं है कि दूसरे नहीं कर रहे हैं। हमने किन किन क्षेत्रों में हमारी पोटेंशियल है, किसको हम हार्नेस कर सकते हैं और आ, जिस जिसको हम सस्टेन कर सकें ग्रोथ के साथ, टूरिज्म के ग्रोथ के साथ और ओवरऑल ग्रोथ के साथ, उस उस तरीके के टूरिज्म के विकास का हम काम कर रहे हैं।
एक बड़ी बात, क्योंकि ये कहा जा रहा है विकास और भ्रष्टाचार पे पूरा चुनाव केंद्रित है इस बार। खनन माफिया वन कटान करता है और अतिक्रमण, ये तीन मुद्दे हैं आपके यहाँ, इनके खिलाफ क्या काम?
देखिए, हमने एसटीएफ मेरे दोस्त विजय बहुगुणा बना करके गए थे, जो खनन माफिया के पीछे है। मैंने आते ही उसको और स्ट्रेंथन करने का फैसला लिया है। हमने ये कह दिया है कि नदियों में खनन जरूर करवाएंगे, खनन जरूरी है, है नदी की हेल्थ के लिए, बाढ़ को रोकने के लिए, लोगों के जीवन को तबाही से बचाने के लिए।
सफाई करनी है,
मगर हम खनन कहाँ करें ये हम निर्धारित करेंगे। ज़मीन को लेकर के बहुत विवाद थे हमारे वहाँ, रियल स्टेट वॉर की स्थिति कभी कभी बन जाती थी। मैंने एक एसटीएफ उसमें बनाने का भी फैसला लिया। कंस्ट्रक्शन में जहाँ शिकायतें आती है उसका बिल्कुल पीरियोडिकल एग्जामिनेशन हम दो सिस्टम कर रहे हैं कंस्ट्रक्शन में, एक तो सोशल ऑडिटिंग गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस कर रहे हैं और दूसरा जो है स्पेशल टास्क फोर्स क्रिएट करके उसके ज़रिए हम एक डर, ताकि एक डिटरेंट,
एक माहौल बना रहे हैं जो इसको रोकना है आपको, ये आपकी प्राथमिकता है। एक बात ये निकल के आ रही थी कि आप जब काम करवाते हैं तो उसमें आपके ऊपर ये आरोप सतपाल महाराज ने लगा दिया कि सारे के सारे मंत्रालय तो आप रख के बैठे हैं, मंत्रालयों को अब आप क्या एक्सपेंशन करने जा रहे हैं, किसको किसको देने जा रहे हैं, इसके ऊपर उन्होंने कहा कि साहब वो किसी और को काम ही नहीं करने देते।
ऐसा नहीं है कि उनके राय परामर्श के बिना किया है, मगर उस समय टेक्निकली सब मंत्रालय मेरे पास थे। मैंने निर्णय की प्रक्रिया को हैम्पर नहीं होने दिया, बल्कि उसको और एक्सीलरेट करने का काम किया। ये वो कह
लेकिन क्या रीशफल करेंगे? कुछ कुछ लोगों को आपको देना है, नाराजगी दूर करनी है।
हाँ, थोड़ा सा थोड़े एडजस्टमेंट की बात आई थी और मैं समझता हूँ कि मुख्यमंत्री के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपने साथियों की उस भावना को समझूं और मुझे खुशी है इस बात की कि हमारे दोस्त हरक सिंह जी ने कहा है कि वो इस मामले में कॉपरेट करेंगे, उनके सहयोग से मैं
एक बड़ी बात बार बार रही है, आपके यहाँ अभी तक कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं बना और वो पोस्ट खाली है।
अध्यक्ष है हमारे, किसने कहा वैकेंसी है, अध्यक्ष है यशपाल आर्य, श्री यशपाल आर्य हैं, और जब कांग्रेस प्रेसिडेंट दूसरे को कर देंगे तो यशपाल आर्य जी भी उसको माला पहनाएंगे, Harish Rawat भी उसको माला पहनाएंगे।
इसीलिए तो वहां पे ब्राह्मण नाराज है कि मुख्यमंत्री भी ठाकुर और अध्यक्ष भी ठाकुर। वो तो ये क्या, वो बात तो निकल के नहीं आ रही, ब्राह्मणों को नहीं मिल रहा है।
ना, वो ऐसी है नहीं, ब्राह्मण को मिलेगा ना, ये जब होगा निर्णय क्यों नहीं मिलेगा ब्राह्मण? कल तक ब्राह्मण मुख्यमंत्री थे और ऐसी अध्यक्ष थे, तो ठाकुर ये सवाल कोई इस ढंग से देखता उसको। तो ये हमारी पार्टी में ऐसा कोई ढंग नहीं है। पार्टी के किसी उचित आदमी को जो है जब भी पार्टी अध्यक्षता कहेंगे दायित्व सौंपा जाएगा और यशपाल आर्य इसमें बड़ी खूबी के साथ काम कर रहे हैं।
राहुल गांधी, सोनिया गांधी की कितनी रैलीज आप उत्तराखंड के लिए मांग रहे हैं?
देखिए, हमने सब टोटल मिलाकर के छः प्रपोज की हैं, हाँ, और अब कितनी उनमें से ग्रांट होती है, देश भर का कंपेन है।
तीन वो कौन से पॉइंट हैं जिससे आपको लगता है कि आप पांचों सीट जिता देंगे?
देखिए, पहली बात तो ये है कि जो बहुत सारे सवाल उठ रहे थे, जिसमें एक पलायन का सवाल था। अब आप लगा लीजिए, मैंने बीस हज़ार नए पद, कुछ एडवर्टाइज हो गए, कुछ एडवर्टाइज होने जा रहे हैं, जो मृत घोषित हो गए थे उनको पुनर्जीवित कर दिया। हमने फोकस रोजगार पर लगाया है। हमने पर्वतीय क्षेत्रों से पलायन को रोकने के लिए बहुत सारे इनिशिएटिव बजट के माध्यम से और तरीके से किया है, क्योंकि सवा साल सवा महीना इन सब चीज़ों को बताने के लिए काफ़ी नहीं है, मगर हमने बहुत सारी चीज़ें एक इंडिकेटर के तौर पे, एक संकेत के तौर पर, प्राथमिकता के तौर पर देने की कोशिश की। हमने शिक्षा और तकनीकी शिक्षा को अपने फोकस में रखा है। हमने जल पानी कैसे हम कर सकते हैं, हरियाली को और जल को कैसे हम अपनी पूंजी में, ऐसी पूंजी में जो मोबाइल पूंजी हो जिसका उपयोग राज्य कर सके, उसमें कैसे कन्वर्ट करने का काम कर सकते हैं, उसको किया है। और हमने ये सुनिश्चित करने का प्रयास किया है कि जो पैसा आ रहा है हमारे पास वो ठीक तरीके से खर्च हो और उसका पूरा लाभ राज्य के लोगों को मिले। तो मैं समझता हूँ कि हमारे लोग सद प्रयास को हमेशा आशीर्वाद देते हैं और Sadhna News का भी आशीर्वाद रहेगा और Sadhna News के व्यूअर्स का भी आशीर्वाद रहेगा।
सीधे तौर पर Harish Rawat का कहना है कि हमने काम करने का बीड़ा उठाया है, अब हमारे काम के ऊपर जांच करनी है जनता को, जनता कितने नंबर इस लोकसभा चुनाव में देगी ये वो तय करेगी, लेकिन हमारा काम सेवा करना है। और अब देखते हैं कि वाकई में नर नारायण हो चला है इस लोकसभा चुनाव में, वो किसको आशीर्वाद देगा ये वक्त तय करेगा। लेकिन ये माना जा रहा है कि उत्तराखंड के अंदर पांच सीटों पर अब भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर हो गई है और ये नाक का सवाल है Harish Rawat की। देखिए जनता किसके साथ जाती है। आज cross fire में इतना ही। प्रखर प्रकाश मिश्रा को दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें Sadhna News के साथ। नमस्कार।